साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल HADA vets club में। बहुत अच्छी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी कि हमें फोड़ा का उपचार कैसे करना चाहिए जब पशु में गांठें बन जाती है, जब पशु में कहीं पर abscess बनी हुई हमें दिखती है तो हमें उसका क्या परफेक्ट ट्रीटमेंट करना चाहिए कि जिससे कि वह फोड़ा, वह abscess, वह गांठ एक बार में ठीक हो जाए। तो आज आपके लिए एक बेहद शानदार इलाज के साथ प्रैक्टिकली केस लेकर आया हूं, जिसमें आप देख पाएंगे आगे कि हमने इसका कैसे उपचार किया है, इसको कैसे डायग्नोस किया है और उपचार करने के बाद इसको कैसे राहत मिली। तो साथियों सबसे पहले आप हमारे चैनल पर यदि पहली बार आए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, कमेंट और शेयर करें। साथियों देखिए, महज दो से तीन महीने का बफेलो काफ है, भैंस का बच्चा है, लेकिन इसको क्या हुआ, पिछले दस से पंद्रह दिन से इसके घुटने के नीचे, यानी घुटना थोड़ा ऊपर रहेगा, घुटने से हल्के नीचे, घुटने से दो से तीन इंच नीचे एक abscess बनी। abscess बनने के बाद उस abscess में फ्लूइड भर गया। फ्लूइड भरने के बाद वह abscess धीरे धीरे बड़ी होती गई। पशु मालिक ने ट्रीटमेंट इसका तीन से चार बार इलाज भी करवाया। हालांकि हमसे पहले भी इसको कोई और डॉक्टर देख चुके हैं। जब मैंने इसकी हिस्ट्री पता चला कि इसका दो से तीन बार इलाज भी हो चुका है और इसमें से जैसे मैं फ्लूइड निकाल रहा हूँ ऐसे कई और डॉक्टर भी फ्लूइड निकाल चुके हैं, लेकिन जब फ्लूइड निकाल देते हैं दोबारा से फ्लूइड इकट्ठा हो जाता है और यह समस्या इनकी ख़त्म नहीं हो रही। तो इस समस्या को कैसे जड़ से ख़त्म करें और आप abscess की कैसे पहचान कर सकते हैं कि किस abscess में हमें ये इंजेक्शन अंदर मारने हैं कौन से बाहर मारने हैं। तो साथियों आप लाइक बहुत कम करते हैं, आप लाइक पहले से कर दें। तो देखिए जब मैं दबा रहा हूं तो ये फोड़ा पूरी तरीके से दब रहा है, यानी ये बिल्कुल मुलायम है, बिल्कुल कठोर नहीं है। इसका मतलब इसमें ये मुझे प्रतीत हो रहा है कि इसके अंदर हार्डनेस नहीं है, यानी ये बिल्कुल भी हार्ड नहीं है। यदि हार्ड होता तो ये Tumor होती, लेकिन यह पूरी तरीके से पानी जैसा है, हिल रहा है पूरा, एकदम से लचीला है। इसका मतलब यह है कि यह परफेक्ट फोड़ा है, परफेक्ट abscess है, इसके अंदर फ्लूइड इकट्ठा हो गया। उसके बाद डायग्नोस करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर कुछ निडल सुई लगाकर हम इसको चेक करते हैं। जब हम सुई और निडल लगाते हैं तो यदि यहाँ से कुछ पानी बाहर निकलता है या पस बाहर निकलता है तो वहां से हमें पता चल जाता है कि अंदर कौन सा इन्फेक्शन है। अब देखिए मैंने जैसे इसके अंदर निडल लगाई, निडल लगाने के बाद वहां से फ्लूइड बाहर आने लगा, यानी उसके अंदर से पानी आ रहा है और पानी भी रस जैसा आ रहा है, पतला पानी नहीं, थोड़ा गाढ़ा पानी है, लेकिन पानी साफ है और थोड़ा लचलचीला पानी है।
इसका मतलब यह तो कंफर्म है कि इस abscess में बार बार पानी भर रहा है और यह पूरी तरीके से abscess है। इसके ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर कई तरह के इंजेक्शन इंट्रामस्कुलर लगाते हैं, लेकिन इसका पहले भी इलाज हो चुका है तो वहाँ से इसको रिलीफ नहीं मिला है। तो हम यहाँ पर कुछ यूनिक इंजेक्शन लगाएंगे, इसमें यूनिक इसमें दवा करेंगे कि जिसके कारण क्या होए कि दोबारा से इस पैर में, इस abscess में फ्लूइड इकट्ठा ना हो, क्योंकि पशु मालिक पहले ही बता चुके हैं डॉक्टर साहब इसकी दो से तीन बार पानी हम निकाल दिया हमने, लेकिन दोबारा से इस abscess के अंदर पानी भर जाता है और फिर हमें यह तकलीफ देने लगता है। तो आगे से ऐसी समस्या ना हो, फ्लूइड दोबारा से न बने, abscess दोबारा से न बने, ये एकदम से ठीक हो जाए, ये एकदम से इसका सटीक उपचार आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा और प्रैक्टिकली आपको बताऊंगा कि आपको कौन-कौन सा इंजेक्शन कितनी मात्रा में लगाना चाहिए। तो साथियों, यह इंजेक्शन केवल वहीं पर लगाते हैं हम जहां पर पशु के abscess में फ्लूइड भरा हुआ होना चाहिए। अगर अंदर पस भरा हुआ है तो भी आप इन इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं, और अंदर पानी भरा हुआ है तो भी आप इस इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें, abscess टाइट नहीं होनी चाहिए, abscess कठोर नहीं होनी चाहिए, abscess पूरी तरीके से मुलायम होती है। आप ऐसा नहीं कि Tumor बनी हुई है जिसके अंदर आप नीडल मारते खून चालू हो जाता है और नीडल अंदर ही नहीं जाती, उसके अंदर में बिल्कुल भी इंजेक्शन नहीं लगाने। यदि आप वहां पर इंजेक्शन लगाएंगे तो वह Tumor इतनी बड़ी हो जाएगी, इतनी बड़ी हो जाएगी कि उसको संभालना बेहद मुश्किल हो जाता है। क्योंकि आप जब वहां पर कोई भी लोहे की चीज़ उसके अंदर डालेंगे मांस के अंदर, तो वहां से उसका इन्फेक्शन बढ़ने लगता है और इन्फेक्शन धीरे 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 इतना बढ़ जाता है कि वह Tumor धीरे धीरे बड़ी होने लगती। लेकिन जस्ट उसका विपरीत होता है abscess में, इन फोड़ों में जो फ्लूइड भरा हुआ है, इन फोड़ों में, इन फोड़ों में आप चाहे दस बारह भी नीडल एक साथ लगा देंगे तो इन फोड़ों में बिल्कुल भी स्वेलिंग नहीं आएगी, ये बिल्कुल भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं रहती। यदि आप Tumor में जो कठोर रहती है एकदम से, जो गांठ रहती है जिसको हम दबाने पर बिल्कुल नहीं दबती है, उसके अंदर हमें न तो इंजेक्शन लगाने और न हमें कोई वहां पर उसके अंदर नीडल मार के चेक करना है। क्योंकि जब चेक करने के लिए हम हाथ से ऊपर से दबाते ऊपर से हिलाते हैं तभी हमें पता चल जाता है कि यह abscess है या Tumor है, तो वहां से हम इसका फिर इलाज कर देते हैं। तो सच्चो देखिए, जैसे ही मैंने इसका पानी निकाला, पानी निकालने के बाद मैंने इसको क्या किया, अच्छा रिजल्ट लेने के लिए जब हम अपने खुद से कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं और जब रिजल्ट वाकई में अपने सामने आता है, साथियों यह मैंने कई केसेस में देखा और वहाँ पर मैंने कई बार इस फार्मूले को यूज़ किया और वाकई में क्या रिजल्ट मिला है मुझे। मैंने क्या करता हूँ इन ऐसे वाले केसेस में जहाँ पर फ्लूइड वाले केसेस मिलते हैं, abscess मिलती है, उनमें क्या करें, पहले फ्लूइड निकालना में सारा पानी बाहर निकाल दे, उस abscess में क्या करें, मैंने इसमें क्या किया, दो एम एल मैंने इसके अंदर प्रेडनिसोल इंजेक्शन को उसी abscess के अंदर डाल दिया। फ्लूइड निकाला बाहर, दो एम एल मैंने प्रेडनिसोल abscess के अंदर डाल दिया, जो आप यहाँ पर इंजेक्शन देख रहे हैं, ये मैंने दो इसके अंदर डाल दिया। इसके अलावा देन आप यहाँ पर एक एंटीबायोटिक भी डालें एक साथ में, आप चाहे तो 20 लाख इंटरनेशनल यूनिट चाहे इंजेक्शन आता है प्रोकेन पेनिसिलिन, वह डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर इंड्रोफ्लोक्सासिन का प्रयोग किया है, तीन एम एल मैंने इसके अंदर इंड्रोफ्लोक्सासिन एंटीबायोटिक डाला है। अब यह दोनों मैंने क्यों डाला है, यह दोनों मैंने इसीलिए डाले हैं, इन दोनों को डालने के बाद होगा क्या, यहाँ पर का सारा इन्फेक्शन खत्म हो जाएगा, यहाँ पर न तो पस बनेगा और न पानी भरेगा। यह एक बार डालने के बाद यह जब दवा अंदर जाती है इसके अंदर पूरे abscess में जब फैल जाता है यह इंजेक्शन दोनों, तो यहाँ पर बिल्कुल भी फिर दोबारा से फ्लूइड बिल्कुल इकट्ठा नहीं होगा और एकदम से चमत्कारिक रिजल्ट मिलता है। साथियों मैंने यहाँ पर बस ये दो इंजेक्शन लगाए हैं। इसके अलावा मैंने इसको एक और बोलस दिलवाई है जिसका नाम है बोलस सिप्रोफ्लोक्सासिन। यह इस abscess को सुखाने का काम करेगी, सूजन को हटाने का काम करेगी और इन्फेक्शन को आगे बढ़ने से रोक देगी और वो वहीं पर ख़त्म हो जाएगा। तो साथियों आप भी यहाँ पर सिप्रोफ्लोक्सासिन की टेबलेट इसको जरूर दिलवाएं और आप बस एक बार इसके अंदर आप प्रेडनिसोल और इंड्रोफ्लोक्सासिन दोनों को मिक्स करके डाल दीजिए, आपकी abscess, आपका ये फोड़ा हमेशा हमेशा के लिए फ्लूइड रहित हो जाएगा और अपने आप ही सूख जाएगा और यह फोड़ा दोबारा से बिल्कुल नहीं भरेगा। तो साथियों जानकारी पसंद आए हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, हमारे चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा इस लोगों तक पहुंचाना ताकि वह भी ये वीडियो देखें और अपने लवारों को इन abscess का अच्छे से उपचार कर सके। साथियों मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।